नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study exam academy में। मैं एक बार पुनः आपके सामने उपस्थित हूँ। आज 27 अक्टूबर 2020 जो भी current affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको मैं हल करवाने की कोशिश करता हूँ। उम्मीद करता हूँ पिछले के वीडियो में जो भी मैंने क्वेश्चन समझाने की कोशिश की या आपको बताने की कोशिश की वो सारे आपको याद है या आपको समझ आए होंगे। चलिए मित्रों, आज का ये सेशन शुरू करता हूँ। उससे पहले यदि आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें, और यदि आप डेली वीडियो current affairs देखना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं डेली बोलता हूं भैया, आप किसी एक बंदे पर ट्रस्ट करके देखें, लेकिन current affairs ज़रूर पढ़े दोस्तों। यदि current affairs पढ़ोगे तो आपके सफलता में काफ़ी योगदान रखेगी current affairs. चलिए मित्रों, आज का ये सेशन शुरू करता हूं मैं। हाल ही में लेबनान के प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? भैया ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन, दो तीन तरीके से ये लेबनान है, इंपॉर्टेंट है, सारे के सारी बातें आप नोट करते चलें। देखिए कंफ्यूजेबल ना रहें, अभी मैं जो जो बातें बोल रहा हूं वो आप ध्यान से सुनें। हाल ही में लेबनान के प्रधानमंत्री भैया साद अल हरीरी को नियुक्त किया गया है। किन्हें नियुक्त किया गया है? साद अल हरीरी को। और इन्हें 118 सीटों में से 65 सीटें प्राप्त हुई है। 118 सीटों में से पैंसठ सीटें इन्हें प्राप्त हुई है और ये लेबनान के न्यू प्रधानमंत्री नियुक्त हो चुके हैं। चलिए भैया, मैंने कहा यहाँ घमासान हुआ था लेबनान में। लेबनान की एक राजधानी है भैया बेरूत। क्या है भैया? बेरूत। बेरूत में हाल ही में थोड़े दिनों पहले अमोनियम नाइट्रेट की वजह से विस्फोट हुआ था। मैंने एक क्वेश्चन बता दिया आपको, उस क्वेश्चन को नोट कर लेना भैया, सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा। हाल ही में लेबनान की राजधानी बेरूत में धमाका हुआ था, ये धमाका किसकी वजह से हुआ? तो आपको नोट कर लेना है, ये धमाका अमोनियम नाइट्रेट की वजह से हुआ। ये बात पक्की नोट कर लेनी है आपको। तो हुआ क्या, इस अमोनियम नाइट्रेट के विस्फोट के कारण वहां के उस टाइम के प्रधानमंत्री थे हसन दियाब। मैंने आपको क्वेश्चन भी करवाया था ये। हसन दियाब ने इस बेरूत धमाके का आरोप खुद पर लेते हुए अपनी मंत्री परिषद के साथ साथ क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया। उम्मीद करता हूं सारी बात समझ आएगी। मैंने कहा था लेबनान की राजधानी बेरूत में अमोनियम नाइट्रेट की वजह से धमाका हुआ। उस धमाके का हसन दियाब ने अपने खुद पर क्या ले लिया, उसका कारण ले लिया कि हमारी वजह से ये धमाका हुआ। तो हसन दियाब ने इसके कारण अपने पद से अपनी मंत्रिमंडल के साथ क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया। तो इस्तीफा देने के बाद अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री का पद खाली था। अब वहां चुनाव कराए गए और 118 सीटों में से पैंसठ सीट साद अल हरीरी को प्राप्त हुई और वह लेबनान के नए प्रधानमंत्री बन चुके हैं। वो जगह किसकी लेंगे? हसन दियाब की जगह लेंगे, जिन्होंने बेरूत धमाके की वजह से इस्तीफा दे दिया। मैं या आपको एक और रोचक बात बताता हूं, ये साद अल हरीरी भी भैया इस्तीफा दिए हुए प्रधानमंत्री है। इन्होंने अक्टूबर दो हज़ार 2019 में, पुनः बोल रहा हूं अक्टूबर 2019 ने इन्होंने क्या दे दिया, जनता का विद्रोह की वजह से इस्तीफा दिया था। प्रत्येक बात याद रखनी है, साद अल हरीरी भी क्या है, इस्तीफा दिए हुए प्रधानमंत्री है। इन्होंने अक्टूबर 2019 में जनता के विरोध के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया, लेकिन इन्हें वर्तमान में पुनः प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है क्योंकि इन्होंने 118 में से पैंसठ सीटें प्राप्त हुई है। इस क्वेश्चन में आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बताना चाहूं कि ये क्वेश्चन आपके आएगा तो नोट कर ले, बेरूत में धमाका अमोनियम नाइट्रेट की वजह से हुआ था। ये बात जरूर नोट करके रखें दोस्तों, अपने दिमाग कहीं भी दिल सारी जगह नोट कर ले, अपने नोटबुक में भी नोट करके रखें। चलिए मित्रों, हाल ही में फीफा रैंकिंग जारी की गई है, इसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो इसमें भारत का स्थान 108 है। कौन सा स्थान है भैया? 108। अब फीफा रैंकिंग में पहला स्थान बेल्जियम ने रखा है, दूसरा स्थान फ्रांस ने रखा है, तीसरा स्थान ब्राजील ने रखा है और भारत का स्थान 108वां स्थान है। चलिए अब बात आई है फीफा की, इसके बारे में जानते हैं भैया। फीफा की स्थापना दोस्तों 1904 में हुई, 1904 में हुई। इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में। कहाँ है भैया? ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में। और इसके वर्तमान हेड ज्ञानी इन्फेंटिनो है। कौन है भैया? ज्ञानी इन्फेंटिनो है। मैंने बता दिया भारत की रैंकिंग 108, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा फीफा। चलिए फीफा के बारे में पुनः बता रहा हूं, 1904 में स्थापना, ज्यूरिक में हेडक्वार्टर और इसके वर्तमान हेड ज्ञानी इन्फेंटिनो है। चलिए फीफा के बारे में आइए तो भैया फीफा वर्ल्ड कप बता देता हूं, क्योंकि वर्ल्ड कप सीधे सीधे आपके पुलिस वाले दोस्त हैं, जो भी इनका एग्जाम है भैया 6 7 8 नवंबर को, वो नोट करके रखें। फीफा वर्ल्ड कप 2018 में रूस में हुआ था। कहां हुआ था? रूस में हुआ था। 2022 में कहां होगा? तो कतर में होगा। जबकि मैं तो बता देता हूं 2026 में कहां होगा, तो ये 26 में तीन देशों में होगा भैया। कहां कहां? कनाडा, मैक्सिको और यूएसए में। और ये कनाडा, मैक्सिको, यूएसए में जब 2026 में ये वर्ल्ड कप होगा तो ये एक इतिहास रचेगा, क्योंकि पहली बार होगा जब वर्ल्ड कप एक से अधिक देशों में हो रहा होगा। चलिए मित्रों, सारी की सारी बातें उम्मीद करता हूं आपको समझ आई होगी। हाल ही में मैंने एक रैंकिंग और बताई थी जिसमें भारत का नाइन्टी फोर्थ स्थान रहा। उस रैंकिंग के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। दूसरी बात, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है, क्वेश्चन समझाने का तरीका ठीक है, आपको समझ भी आ रहे हैं, तो आप इसको लाइक करें दोस्तों, फिर अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे हमारा मोटिवेशनल स्पीच बढ़ जाए। मैंने कहा आज मेरा टारगेट रहेगा 1000 व्यू का, आप 1000 व्यू जरूर लाएं दोस्तों। मेरा यही तो टारगेट है, मेरा यही तो प्रोत्साहन है। तो आप भी मेरे साथ हैं तो मैं भी आपके साथ हूं, तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि अपने दोस्तों में भेजना चाहिए। इस क्वेश्चन पे लगा लें बहुत सारे स्टार, सीधा सीधा क्वेश्चन छपेगा। इससे क्वेश्चन ये नहीं तो किसी प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है। पुनः मैं बता रहा हूं, संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, ये सारे लोगों को पता है। अब इस संयुक्त राष्ट्र के बारे में जानते हैं दोस्तों, जो जो इंपॉर्टेंट बात है, मैं एक बार बोलता रहूंगा, आपको नोट करते चलना है।
संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई, 50 देशों के घोषणा पत्र के तहत। मैं पुनः लाइन बोल रहा हूं, इसकी स्थापना कब हुई भैया? 24 अक्टूबर 1945 को हुई और उस समय 50 देशों ने एक घोषणा पत्र जारी किया जिसके तहत संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई। और ये संयुक्त राष्ट्र दिवस कब से मनाना प्रारंभ किया गया? तो 1948 से ये दिवस मनाना प्रारंभ किया गया। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका में है भैया। इसके सदस्य 193 यानी एक सौ तिरानवे सदस्य वर्तमान में है। इसके वर्तमान हेड एंटोनिया गुटारेस है। दूसरी बात, यदि भारत से क्वेश्चन आ सकते हैं तो भारत के स्थायी प्रतिनिधि यूएन में कौन है? तो टी एन त्रिमूर्ति। सारे लोग इस नाम को नोट कर लेंगे। टी एन त्रिमूर्ति भारत के यूएन में स्थायी प्रतिनिधि है भैया। टी एन त्रिमूर्ति कौन है? भारत के स्थायी प्रतिनिधि है कहां पे? यूएन में। दूसरी बात, एक क्वेश्चन और आता है, संयुक्त राष्ट्र के कितने अंग है? तो छह अंग है। कितने अंग होते हैं भैया? संयुक्त राष्ट्र के छह अंग है। संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा भी पूछी जाती है भैया। संयुक्त राष्ट्र में कितनी आधिकारिक भाषा है? तो आधिकारिक भाषा भी छह है। सारी बातें नोट कर लें। उन छह आधिकारिक भाषा के बारे में मैं बताता हूं, छह कौन कौन सी वो भाषाएं हैं। तो लिखे अंग्रेजी, चीनी, स्पेनी, अरबी, फ्रांसीसी और रूसी। पुनः बोल रहा हूं छहों के नाम, अंग्रेजी, चीनी, स्पेनी, अरबी, फ्रांसीसी और रूसी। ये छह भाषाएं हैं संयुक्त राष्ट्र की और इसके अंग भी कितने? छह है भैया। अभी एक और क्वेश्चन बनेगा, भारत को 2020-21 के लिए जी इसकी परिषद है संयुक्त राष्ट्र परिषद। मैंने कहा था नहीं इसके छह अंग है, जिसमें से एक अंग है संयुक्त राष्ट्र परिषद, जिसमें भारत को अस्थायी प्रतिनिधि बना दिया गया है भैया। और ये एट्थ टाइम भारत को आठवीं बार इसका अस्थायी सदस्य बनाया गया है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ संयुक्त राष्ट्र के बारे में प्रत्येक बात आपको समझ आई, और यदि आपको क्वेश्चन समझ आ रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, लाइक और शेयर जरूर कर देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में महादेवी वर्मा योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? भैया उत्तर प्रदेश द्वारा ये शुरू की गई है। इसमें होगा क्या, श्रमिकों की जो भी बच्चियां हैं यानी बेटियां हैं, उनको किताबें खरीदने, कॉपियां खरीदने के लिए पिचहत्तर सौ रुपये का क्या दिया जाएगा, अनुदान दिया जाएगा। पुनः नाम बोल रहा हूं, इसमें क्या किया जाएगा, जो श्रमिक है, श्रमिकों की बेटियों को किताबें या पुस्तकों को खरीदने के लिए पिचहत्तर सौ रुपये का अनुदान दिया जाएगा। सीधा सीधा पूछ लेगा, महादेवी वर्मा योजना में कितने रुपए का अनुदान दिया जाएगा, तो पिचहत्तर सौ रुपये का। सारे ये उत्तर प्रदेश वाले जो भी लोग हैं इस बात को नोट कर लें भैया। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा, महादेवी वर्मा योजना में कितने रुपए का सहायता दी जाएगी, तो पिचहत्तर सौ।
अभी हाल ही में इस महादेवी वर्मा योजना के साथ साथ एक योजना और शुरू की गई है भैया, उस योजना का नाम लिखें, स्वामी विवेकानंद ऐतिहासिक पर्यटन यात्रा योजना। पुनः नाम बोल रहा हूं, स्वामी विवेकानंद ऐतिहासिक पर्यटन यात्रा योजना। इस योजना में क्या होगा, तीर्थ यात्रा के लिए बारह हजार रुपए का क्या दिया जाएगा, सहायता की जाएगी। कितने रुपए का, बारह हजार रुपए का। उम्मीद करता हूं दोनों की दोनों योजनाएं आपको कंठस्थ हो चुकी होगी। अब भैया बात उत्तर प्रदेश की आई है तो उत्तर प्रदेश के बारे में सारे लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, मैं बहुत बार बता चुका हूं उत्तर प्रदेश के बारे में। चलिए मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूं, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, इस पे लगा ले भैया स्टार। दो तरीके से क्वेश्चन बनेगा, अभी बता दूंगा किस किस तरीके से। पहला क्वेश्चन तो आएगा, अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 October को। कितने को भैया? 23 October को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस मनाया जाता है। और ये कब से मनाना स्टार्ट किया? तो 2014 से मनाना शुरू किया गया है। कब से? 2014 से। अब देखें क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है, उतना ही इंपॉर्टेंट अब जो मैं बात बोल रहा हूं, भारत में हॉलैंड या नीदरलैंड, हॉलैंड बोलूं या नीदरलैंड एक ही बात है भैया, हॉलैंड या नीदरलैंड देश की सहायता से भारत में उत्तराखंड में पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा। पुनः लाइन बोल रहा हूं, पूरी की पूरी लाइन छाप लें, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। भारत में हॉलैंड या नीदरलैंड देश की सहायता से उत्तराखंड में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा। यहां से दो क्वेश्चन पूछेगा, हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहां बनाया जाएगा? तो उत्तराखंड में। किस देश की सहायता से? तो याद रखना है हॉलैंड या नीदरलैंड देश की सहायता से यह बनाया जाएगा। उम्मीद करता हूं मित्रों ये बात आपको समझ में आई होगी और आपने अपनी नोटबुक में नोट भी कर ली होगी, क्योंकि ये क्वेश्चन सीधा सीधा छपेगा और आपको इसका आंसर दे देना है भैया। चलिए मित्रों सिक्स नंबर क्वेश्चन लेता हूं मैं। हाल ही में देखें, मैंने एक रैंकिंग पढ़ा चुका हूं इस क्वेश्चन में, तो आज एक रैंकिंग और बता देता हूं। हाल ही में इंटरनेट रैंकिंग जारी की गई है, इसमें सर्वाधिक इंटरनेट स्पीड किस देश की है भैया? इंटरनेट रैंकिंग स्पीड, इसकी स्पीड के तौर पर यह जारी की जाती है और सर्वाधिक स्पीड है भैया दक्षिण कोरिया। कहाँ की है भैया? दक्षिण कोरिया। चलेगा, इंटरनेट स्पीड में भारत का कौन सा स्थान है भैया? 131। कितने देशों में? 138, यानी 138 देशों में भारत का स्थान 131वां देश है भैया। बहुत दयनीय स्थिति है, एक सबसे बड़े लोकतंत्र में इतना खराब इंटरनेट, ये बहुत दयनीय स्थिति है। उम्मीद करते हैं इसको सुधारा जाएगा, कोई भी योजना सरकार बनाएगी और इसके तहत सुधारा जाएगा। चलिए मित्रों, भारत का स्थान 131वां है, सर्वाधिक इंटरनेट स्पीड दक्षिण कोरिया में। चलिए दक्षिण कोरिया की बात आई है दोस्तों, तो मैं आपको यहाँ दक्षिण कोरिया के बारे में समझाना चाह रहा हूँ। चलिए सेकंड स्थान भी यदि ऑप्शन में पूछ रहा है तो सेकंड स्थान नॉर्वे लिख ले भैया।
हुआ क्या, दक्षिण कोरिया की एक कंपनी है भैया सैमसंग। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है सैमसंग कहाँ की कंपनी है, तो दक्षिण कोरिया की। इस सैमसंग कंपनी ने विश्व का सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री, पुनः नाम बोल रहा हूं, सैमसंग कंपनी द्वारा विश्व की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री भारत के ग्रेटर नोएडा में स्थापित की जाएगी भैया। ग्रेटर नोएडा में सैमसंग द्वारा विश्व की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री स्थापित की जाएगी, ये बात नोट कर लें। और ग्रेटर नोएडा में भैया उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विश्व भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी भी बनाई जाएगी। भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी कहाँ बनाई जाएगी? ग्रेटर नोएडा में बनाई जाएगी। चलिए मित्रों, यहाँ क्वेश्चन मैंने दो क्वेश्चन समझा दिए आपको, उम्मीद करता हूँ दोनों के दोनों आपको समझ आए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य द्वारा स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना शुरू की गई है? चलिए मित्रों इसके बारे में जानते हैं। तो स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना भैया तमिलनाडु राज्य द्वारा शुरू की गई है। किस राज्य द्वारा? तमिलनाडु राज्य द्वारा। इसमें होगा क्या, वहां की अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में क्या किया जाएगा, स्मार्ट बोर्ड लगाए जाएंगे। भैया अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में स्मार्ट बोर्ड लगाए जाएंगे और वो टीचिंग का मेथड यानी पढ़ाने का जो तरीका होता वो ऑडियो विजुअल होगा भैया। किस मेथड्स का होगा? ऑडियो विजुअल तरीके का होगा। और वहां पे मैंने बता दिया है सरकारी स्कूलों में स्मार्ट बोर्ड लगाने का ये प्रावधान है। सीधा सीधा क्वेश्चन छपेगा, स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो तमिलनाडु द्वारा शुरू की गई है। चलिए मित्रों, तमिलनाडु के बारे में मैंने कभी आपको बताया नहीं है, आज मैं आपको तमिलनाडु के बारे में बताता हूँ। चलिए तमिलनाडु की भैया राजधानी नोट करें, तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री एडापड्डी के पलानीस्वामी और वहाँ के वर्तमान जो राज्यपाल है वो बनवारी लाल पुरोहित है भैया। सारी बातें नोट कर लें, चेन्नई, एडापड्डी के पलानीस्वामी और बनवारी लाल पुरोहित वहाँ के वर्तमान राज्यपाल है। आप इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है तमिलनाडु का वो नोट करें, तमिलनाडु मछली उत्पादन में भारत में फर्स्ट स्थान है भैया। फर्स्ट स्थान किसमें? मछली उत्पादन में। इससे पहले मछली उत्पादन में फर्स्ट स्थान गुजरात का था, लेकिन अभी पूछे वर्तमान में तो आपको नोट कर लेना है तमिलनाडु वर्तमान में मछली उत्पादन में पहला स्थान है और दूसरा स्थान गुजरात का है। चलिए मित्रों, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन समझ आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एट्थ नंबर क्वेश्चन। हाल ही में पार्ले एग्रो की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? पार्ले एग्रो एक कंपनी है भैया, आपने एक ठंडा पी होगी, कोल्ड ड्रिंक पी होगी फिज, ये आपने जरूर पी होगी, ब्लैक ब्लैक रंग की आती है फिज। तो इस फिज कम जो फिज कोल्ड ड्रिंक है ये पार्लो एग्रो की एक कोल्ड ड्रिंक है भैया। तो पार्ले एग्रो की ब्रांड एम्बेसडर प्रियंका चोपड़ा को बनाया गया है। हाल ही में आप क्या देख रहे होंगे, एक देख रहे होंगे, एड देख रहे होंगे, फिज बी फिज नाम का एक एड है, कोल्ड ड्रिंक आई है बी फिज नाम की एक कोल्ड ड्रिंक, जो कौन एड करी है भैया? प्रियंका चोपड़ा।
तो आपको इस क्वेश्चन में नोट कर लेना है कि पार्ले एग्रो की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? प्रियंका चोपड़ा को। और मैंने समझा दिया पार्ले एग्रो क्या है भैया, हमारे फिज एक कोल्ड ड्रिंक आती है और वो पार्ले एग्रो कंपनी द्वारा ही बनाई जाती है और अभी वर्तमान में बी फिज नाम की कोल्ड ड्रिंक जारी की गई है जिसका ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? प्रियंका चोपड़ा को। अभी ब्रांड एम्बेसडर की बात आई है तो जितने भी आपको ब्रांड एम्बेसडर याद है दोस्तों, जो रेगुलर मेरी क्लास ले रहा होगा, उम्मीद करता हूं उसे कम से कम आठ से दस ब्रांड एम्बेसडर याद होंगे। और वो आठ से दस जो भी आपको ब्रांड एम्बेसडर याद है वो अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे। जिसने आज वीडियो स्टार्ट किया है वो दो तीन मैं बता देता हूं। Sachin Tendulkar Paytm first games का ब्रांड एम्बेसडर, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा भैया। पेटीएम फर्स्ट गेम्स का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? सचिन तेंदुलकर को। क्यारी कियारा आडवाणी को भैया मिंट्रा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। मिंट्रा का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो कियारा आडवाणी को बनाया गया है। चलिए मित्रों, जो भी दोस्त जिसको याद है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देगा ताकि अपने अन्य दोस्तों की भी हेल्प हो जाए। चलिए मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रो एटीएम सेवा किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? माइक्रो एटीएम सेवा क्या है भैया, इसके बारे में भी जानते हैं। इसमें होगा क्या, ये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए शुरू की गई है। मिजोरम सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों के लिए शुरू की गई है। मैंने इस क्वेश्चन का आंसर बता दिया है आपको। माइक्रो एटीएम सेवा मेघालय सरकार द्वारा शुरू की गई है और ये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए शुरू की गई है। इसमें होगा क्या, एक एजेंट बनाया जाएगा जो क्या करेगा, ग्रामीण क्षेत्र में जाके पैसों का उपलब्ध करवाएगा, क्योंकि हर एक ग्रामीण क्षेत्र में अपन बैंक नहीं पा सकते या एटीएम नहीं पा सकते, उन्हें कुछ दूरी जाना पड़ता है। इसकी सुविधा के लिए क्या किया जाएगा, बैंक द्वारा एक एजेंट नियुक्त किया जाएगा जो क्या करेगा, गांव में जाकर अपने पैसों की या जो भी बैंकिंग सेवाएं वो देगा। चलिए मेघालय के बारे में आई है तो मेघालय के बारे में जानते हैं भैया। मेघालय की राजधानी शिलोंग, यहां से क्वेश्चन बनता है सीधा सीधा। आर ए एस 2018 में सीधा सीधा क्वेश्चन बना था, भारत की सौवीं स्मार्ट सिटी कौन सी है? तो शिलोंग भारत की सौवीं स्मार्ट सिटी है जो कि मेघालय की राजधानी है। शिलोंग अपने लिए एक और इंपॉर्टेंट बन जाता है भैया, दुखद घटना है लेकिन है दुखद। बताना चाहूंगा कि शिलोंग में ही हमारे एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद का निधन हुआ था भैया। उनकी हार्ट अटैक की वजह से क्या हुआ था भैया, मृत्यु हो गई थी। हालांकि वो काला दिन मान सकता हूं मैं, क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जो अपने स्टूडेंट पर राज करता, स्टूडेंट के दिलों पर राज करता और बहुत उच्च और कद्दावर नेता थे। चले मित्रों, तो <coughs> सॉरी, मेघालय की राजधानी शिलोंग, वहां के वर्तमान जो मुख्यमंत्री है वो कोनराड संगमा है और वहां के वर्तमान राज्यपाल सत्यपाल मलिक है। आपको मैं एक टास्क देता हूं, जो कोनराड संगमा है उनकी पार्टी का नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। उनकी पार्टी का नाम क्यों पूछ रहा हूं इसके बारे में मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। आपको क्या करना है, कोनराड संगमा की जो भी पार्टी है उस पार्टी का नाम अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है।
चलिए मित्रों लास्ट क्वेश्चन लेते हैं आज का टेंथ नंबर क्वेश्चन। एकीकृत कृषि ग्राम योजना, एकीकृत कृषि ग्राम योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो एकीकृत कृषि ग्राम योजना उत्तराखंड राज्य द्वारा शुरू की गई है। इसमें होगा क्या, तो कृषि उत्पादन को या कृषि उत्पादन संगठन को बढ़ावा देना। इसका अर्थ यह है कि कृषि उत्पादन में सुधार करना और किसानों की आय में बढ़ोतरी करना इसका उद्देश्य रहेगा, जो कि उत्तराखंड सरकार द्वारा शुरू की गई है। उत्तराखंड की राजधानी भैया त्रिवेंद्र, सॉरी, उत्तराखंड की राजधानी अपने देहरादून है और वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत है। वहाँ के वर्तमान राज्यपाल बेबी रानी मौर्य है। और एक क्वेश्चन बताना चाहूँ मैं आपको किसके बारे में, उत्तराखंड के बारे में, तो आप नोट कर लें। होप पोर्टल उत्तराखंड द्वारा शुरू किया गया था। और मैंने एक तो बता ही दिया, नीदरलैंड की सहायता से भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र उत्तराखंड में खोला जाएगा। और एक क्वेश्चन पूछे, संस्कृत गांव कहाँ बनाए गए भैया? संस्कृत गांव कहाँ बनाए गए? तो संस्कृत गांव उत्तराखंड में बनाए गए, ये भी बात आपको नोट कर लेनी है। चलिए मित्रों, आज के जो भी मैंने क्वेश्चन बताए, उम्मीद करता हूँ सारी के सारे आपको समझ आए होंगे और सारे लोगों को अपनी तैयारी में इसके तहत कुछ भी हेल्प हुआ होगा। चलिए मित्रों, आज का सेशन तो मैं यहीं समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं आपको यदि सेशन अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, जिससे कि हमारा हौसला अफजाई होगा भैया। मैं उम्मीद करता हूं ऐसी बात आपसे। चलिए मित्रों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।